सो हेलो बच्चों पार्टी, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। एंड uh, हम यहाँ पे आपके लिए लेके आए एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो जिसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे कंपाइल्ड क्वेश्चन पेपर जो हमारे रहने वाले हैं ignou के, और ये हमारा रहेगा सब्जेक्ट यहाँ पे BHDC-132, ठीक है, जिसका हमारा अगर हम बात करें हिंदी का है ये, ठीक है, और ये 20 से लेके आपको 23 तक आपको यहाँ पे क्वेश्चन पेपर जो है वो देखने को मिल जाएंगे। और मेरा इस वीडियो को लाने का एक ही मोटिव था कि बच्चों को जो है एक आइडिया मिल जाए, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जो भी क्वेश्चन दिख रहे हैं ना PYQ के अंदर, ये आपको सारे के सारे करने हैं, ठीक है, एक भी क्वेश्चन जो है वो नहीं छोड़ना है। और मैं गारंटी देता हूँ कि यहाँ से आपके मैक्सिमम कवर हो जाएंगे, ठीक है। और मैं तो इसमें ऐड करने वाला था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेकिन मैंने देखा कि मैक्सिमम टॉपिक्स जो हैं वो कवर हो चुके हैं already in previous year question paper के अंदर, क्योंकि 20 से लेके 23 तक, और बीच में आपको पता है, अ, हर साल दो सेशन होते हैं, दो बार पेपर होते हैं, दिसंबर जून में, है ना, जुलाई में, तो वो हम यहाँ पे आपसे शेयर करेंगे, ठीक है। तो बस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आशा करता हूँ कि आपके ब-, आपकी बहुत हेल्प होने वाली है इस वीडियो को देखने के बाद। तो यहाँ पे देखो आपका टाइटल सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे स्नातक उपाधि कार्यक्रम, ठीक है, और ये CBCS bhdc132। और उसके बाद अगर हम बात करें तो इसका हमारा जो है that is the मध्यकालीन हिंदी कविता। और आप सबको पता है हमारे अंक कितने होते हैं, 100 मार्क्स का हमारा ये टोटल क्वेश्चन होता है, पेपर होता है। और आपको जो है वो यहाँ पे चॉइस भी होती है और अनिवार्य प्रश्न भी होते हैं। टाइम आपके पास 3 घंटे का होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें यहाँ पे तो आपको यहाँ पे लिख रखा है कि प्रथम प्रश्न अनिवार्य है, शेष में से आपको कहीं 4 करने हैं, ठीक है, चॉइस होती है वहाँ पे। जैसे देखो यहाँ पे गद्यांश दे रखा है आपको यहाँ पे एक, तो कहता है कि निम्नलिखित गद्यांश, पद्यांश दे, मैं पद्यांश दे रखा है, गद्यांश नहीं है, पद्यांशों में से किसी एक की सप्रसंग व्याख्या करनी है आपको, ठीक है। दो रे रखे हैं तो किसी एक की जो है वो आपको क्या करनी है, यहाँ पे होता है ना सप्रसंग व्याख्या कि ये कौन सी कविता से लिया गया है, इसमें कवि ये कहना चाहते हैं। तो बस इसमें सिंपल होता है, उतना ज़्यादा नहीं होता, बस इन्हीं लाइनों को आपको जो ये जो इमेजिनरी लाइंस हैं, ये कल्पना है, बस इनको आपको एक्सप्लेन करना होता है, यानी इनके बारे में आपको जो है वो प्रस्तुतिकरण करना है, बाकी कुछ नहीं होता। उसके बाद अगर हम बात करें नीचे तो ये एक और दे रखा है, ठीक है, तो पढ़ के बता देता हूँ बेसिकली, अगर आपको पढ़ा है तो हरी सा हीरा, ठीक है, शंडी के करे आन की आस, ते नर जमपुर जाहिएंगे, संत बाशे रविदास। तो ये इसका क्या मतलब हुआ, ये किसने लिखा हुआ है, तो प्रसंग में, सब प्रसंग में क्या लिखते हैं हम, तो इसमें हम लिखते हैं कि ये इस कविता से लिया गया है या दोहे से लिया गया है और इसमें ये बताना चाहते हैं कवि, ठीक है, और इनके द्वारा ये लिखा गया है, वो आप सारा लिखते हो। फिर आपका आ जाता है व्याख्या। तो व्याख्या में इसी को आपको जो है वो तोड़ फोड़ के इसको थोड़ा ज़्यादा खोल के लिखना होता है, तो ये आप सबको पता है, ठीक है।
उसके बाद जब भी आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो तो आप हमेशा सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ों को लिखो, स्टेप बाय स्टेप पैराग्राफ में, ठीक है। तो ये चीज़ें अवॉइड करनी है कि बस एक साथ शुरू करा तो ऐसे एकदम से लिखती स्टोरी टाइप और कहानी ख़त्म, ऐसे नहीं लिखना है, ठीक है। ऐसी चीज़ें लिखनी है जो कि आपका जो एग्जामिनर है उसका माइंड जो है वो एकदम अट्रैक्टिव तरीके से चीज़ों को लिखो। फिर ये एक और आ गया, तनक हरी चितवा महारी और हम चितवा, तो ये आप पढ़ सकते हो यहाँ पे, ठीक है। बस इसी को आपको जो है इसी की व्याख्या लिखनी है, इसी की सब प्रसंग लिखना है। उसके बाद आ जाएगा एक और ग, ठीक है। तो देखो कितनी बड़ी चॉइस आपके सामने, ठीक है। तो एक मिनट, यहाँ पे क्या लिख रखा है कि निम्नलिखित पद्यांशों में से किसी एक की सप्रसंग व्याख्या, एक लिखना है किसी को, ठीक है। क ख ग तीन दे रखे हैं, तो आपको कोई एक इनमें से करना होगा, ठीक है। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं, सब अंधियारा मिटी गया जब दीपक देखा माही। तो ये आपको इसके बारे में भी सप्रसंग व्याख्या करना है। तो आप देख लो जो जो ये कविता में से आया हुआ है, ठीक है, वो आपको अच्छे से कर लेनी है, ठीक है। उनके हर एक के बस आपको लिखना आना चाहिए और आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि हाँ ये उस कविता में से आया हुआ है हमारा सप्रसंग व्याख्या, ठीक है। बस अगर आपको ये पता चल जाएगा तो आपका एक मतलब मार्क्स फ्री के हैं, लेकिन देखो अगर आपको पता ही नहीं होगा कि ये उस कविता में से है, फिर आपके लिए दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि आपको जब सप्रसंग लिखना है तो वहाँ पे कवि का नाम जरूर लिखना है, ठीक है। और अगर ये आपको अच्छे से माइंड में रखना है। उसके बाद जैसे यहाँ पे सेकंड आ जाएगा, ये बीस मार्क्स का है ये भी, ठीक है। कहता है कि यानी बीस अंक का, ये कहता है कि सगुन भक्ति काव्य की प्रमुख विशेषताएं बतानी है आपको, ठीक है। और रीति काव्य की साहित्य साहित्यिक प्रवृत्तियों का परिचय दीजिए, ठीक है। तो ये भी आपको करना है, तो ये भी ट्वेंटी मार्क्स का है, ठीक है। तो एक बार क्या करना है आपको कि अगर आपके पास बुक नहीं है, कोई पीडीएफ नहीं है, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, link in the YouTube description, B Ed study sorry IGNOU study वाला, उसको ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको इसकी हार्ड सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी, ठीक है, B H D C one thirty two की, वहाँ से डाउनलोड कर लो और देख लो, ठीक है, एक बार। फिर कहते हैं कबीर के कबीर का जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाओं पर प्रकाश डालना है आपको, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स का। तो इसमें आप सारा लिख सकते हो, ठीक है। अगर इसमें चाहे आप तो जो कबीर दास के दोहे हैं उनको भी ऐड कर सकते हो, उनके बारे में आप व्याख्यान कर सकते हो, ठीक है। इसमें लिखा ना उनके जीवन में परिचय देना है आपको और उनकी रचनाओं को प्रकाश डालना है, क्या क्या रचनाएं थी उनकी। तो अगर लंबा करना है क्योंकि बीस मार्क्स का है, बीस अंक का है, तो आप दोहे भी ऐड कर सकते हो, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एक दो, जिससे क्या होगा कि आपका प्रश्न एक अच्छा खासा बन जाएगा, ठीक है। फिर प्रश्न पांचवा कहता है कि जायसी के जो काव्य सौंदर्य का विवेचन कीजिए, ठीक है। तो ये आपको करना है, अगर ये आपको पता होगा तो आप अच्छे से कर लोगे। देन आ जाएगा तुलसीदास के काव्य की बाप पक्ष पर सोदाहरण प्रकाश डालिए, और इसमें से आपके पास चॉइस थी, ठीक है। चॉइस किस प्रकार से थी, जैसे मैंने आपको बताया था कि आपको यहाँ से कोई चार करने थे, ठीक है। तो और आपके सामने कितने क्वेश्चन है यहाँ पे, उसके बाद देखो यहाँ पे तुलसीदास हो गया, फिर ये धनानंद की कविता का आपको शिल्प पक्ष का विवेचन कीजिए, ये भी बीस अंक का है। और निम्नलिखित में से कहीं दो पर टिप्पणी लिखनी है आपको, कोई दो पे शॉर्ट नोट लिखना है, फिर से आपके सामने चॉइस है, ठीक है। और टेन मार्क्स का ईच होगा हमारा ये। कहता है कि कृष्ण भक्ति शाखा, इसके बारे में लिख सकते हो आप, शक्ति आंदोलन और रविदास और सूरदास की जो काव्य भाषा है और नीति काव्य परंपरा। तो देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि बहुत सारे क्वेश्चन यहीं पे रिपीट हो रहे हैं, प्रश्न जो है वो यहीं पे उनका बार बार रेपिटेशन हो रहा है। बस ये चीज़ें आप यहाँ पे देख लो, उसके बाद उसी प्रकार से आपको जो है वो अटैम्प्ट कर लेना है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, ये हमारा है दिसंबर 2021 वाला, ठीक है। यहाँ पे भी आपको हंड्रेड अंक होंगे, ठीक है, और इनमें से फिर से आपको किसी एक पर सप्रसंग व्याख्या लिखनी है, ठीक है। तो पार ब्रह्मा के तेज का कैसा है उन्मान, तो ये भी आपको यहाँ से इसका प्रसंग सप्रसंग व्याख्या करना है, ठीक है। सेम प्रकार से यहाँ से तो कोई एक पे लिखना है आपको यहाँ पे, तो आपके सामने बहुत बड़ी चॉइस होती है, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे मैया मोरी मैंने ही माखन खायो, तो ये देखो कितना आसान है आपके लिए, इतना लंबा दे रखा है, बस इसी को आपको थोड़ा और ज़्यादा खोल के लिख लेना होता है, बट लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कहाँ से लिया गया है, कौन सी कविता है या कौन से दोहे हैं, किसने दिए हैं, वो सारी किसकी रचना है, वो सारा आपको सप्रसंग में लिखना होता है और व्याख्या में आपको इसी के बारे में जो है वो खोल के लिखना होता है, ठीक है। पर आपको लिखना आना चाहिए। फिर रीतिकाल के प्रमुख कवियों का परिचय दीजिए, जो अलग अलग रीतिकाल के कवि थे, ठीक है। बस सारे लिख दो, उनकी रचनाएँ के बारे में लिख दो, अगर उनके दोहा एक दो याद हैं वो भी लिख दो, ठीक है। फिर भक्ति का स्वरूप स्पष्ट करते हुए भक्ति काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियों पर प्रकाश डालना है आपको। एंड then संत रविदास, इनके बारे में बहुत क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, रविदास के बारे में। तो ये देखो आप यहाँ पे कि संत रविदास की जो भक्ति भावना का विवेचन कीजिए, ठीक है। देन आ जाएगा हमारा इसका अगला पार्ट, और अगला पार्ट की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास ये देखो यहाँ पे आ गया हमारा सरदास, एक मिनट, कहते हैं कि सरदास का जीवन प्रस्तुत करते हुए उनकी रचनाओं का परिचय दीजिए। और बिहारी की कविता में जो अभिव्यक्त श्रृंगार और प्रेम की जो है उसके बारे में लिखा है ना उन्होंने, उस पर आपको विवेचना करनी है, ठीक है। ये भी बीस अंक का हमारा प्रश्न है। उसके बाद अगर हम बात करें तो तुलसीदास की भक्ति, ठीक है, का परिचय देते हुए, एक मिनट यार, तुलसीदास की भक्ति का परिचय देते हुए सरदास और तुलसीदास, ये तुलसीदास, तुलसीदास की भक्ति पद्धति की तुलना कीजिए, ठीक है। तो ये तुलना होगा, ये तुलसीदास होगा, ये तुलसीदास होगा, ठीक है। तो इसको कर लेना तुलसीदास, तुल ऊ, ठीक है, ये वाला ऊ होगा यहाँ पे। और ये आपको तुलना करनी है, ठीक है। और निम्नलिखित में से कहीं पर दो आपको, मतलब दो पर टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो अपनी चॉइस का जो आपको अच्छे से आता होगा उस पर कर लेना। तो इसी प्रकार से क्या होता है ना कि आपको एक जनरल आइडिया मिल रहा होगा यहाँ से कि हमें क्या क्या प्रश्न करने हैं। और जो तो पहले मैंने आपको बताया कि जो PYQ के अंदर क्वेश्चन आए हुए हैं ना, यानी प्रश्न आए हुए हैं, ये तो आपको सारे करने होते हैं, ठीक है। जैसे ये लिखा हुआ है ज्ञाना श्री शरी शाखा, ठीक है, धनानंद की कविता में प्रेम निरूपण और मीराबाई के पदों में स्त्री चेतन चेतना जो है, और कबीर के काव्य में प्रतीकात्मकता, ठीक है। तो ये आपको सारी चीज़ें इनमें से किसी दो पर टिप्पणी लिखनी है। उसके बाद हमारा आ जाएगा नेक्स्ट ईयर का क्वेश्चन, ठीक है। और यहाँ पे देख लेते हैं हम, ये हमारा रहेगा BHDC-132 और ये रहने वाला है हमारा जून 2022 वाला, ठीक है। तो आपको सबको दिख रहा होगा यहाँ पे। इसमें भी आपको क्या करना होता है, सेम हंड्रेड अंक का हमारा प्रश्न पत्र होता है और प्रश्न प्रथम प्रश्न अनिवार्य है, शेष में से किन्हीं आपको चार प्रश्न करने हैं नीचे में से, ठीक है। मतलब टोटल आपको पांच प्रश्न करने होते हैं, बहुत ज़्यादा चॉइस होती है आपके सामने। तो देखो ये प्रश्न वन जो है ये आपको दिख रहा है जो, ये क्या है हमारा अनिवार्य है, ठीक है। तो इसमें से किसी एक की, इसमें भी चॉइस दे रखी है आपको, ठीक है, कि आपको एक पे जो है वो सब प्रसंग व्याख्या करनी है, ठीक है। तो देखो फिर से मैंने आपको बता दिया कि दोहे जो है वो अच्छे से करके जाओ, ठीक है, और जो जो रचनाएं आपको दे रखी हैं दो चार, उनके बारे में अच्छे से करके जाओ, किसने क्या क्या बोला है, ठीक है। और आपको दिख रहा होगा कि ये रिपीट नहीं हो रहे हैं, ये हमारे क्या हो रहे हैं, रिपीट नहीं हो रहे हैं, बल्कि सेम ही अलग अलग आ रहे हैं हर एक क्वेश्चन के अंदर, हर प्रश्न पेपर के अंदर, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे ये भी आ गया, तो आप देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद हमारा ये जैसे भक्ति काव्य की प्रमुख विशेषताएं, तो ये क्वेश्चन जो प्रश्न है हमारा ये फिर से दोहराया जा रहा है, ठीक है, फिर से रिपीट हुआ है। ये रीति काव्य वाला भी, ठीक है, इससे आप क्या समझते हुए रीति काव्य के प्रमुख भेदों पर प्रकाश डालिए। जायसी के जीवन और रचना संसार का परिचय प्रस्तुत कीजिए। तो ये देखो आपको बहुत सारे जो प्रश्न हैं वो क्या हो रहे हैं, फिर से दोहराए जा रहे हैं। जैसे मीराबाई की कविता के अभिव्यजना शिल्प पर प्रकाश डालिए, ठीक है। तो देख रहे हो आपकी यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि रिपीट होते हैं। फिर यहाँ पे रहीम वाला आ गया हमारा, ठीक है, रहीम की जो काव्य भाषा तथा शैली की विशेषताएं बताइए, फिर से ये जो है वो रिपीट हुआ है। सूरदास के काव्य के वात्सल्य पक्ष की विवेचना करनी है आपको, और फिर दे दो पे टिप्पणी लिखनी है। तो इनमें से आपको ना बहुत चॉइस है कि आपको कोई चार करने हैं, ठीक है, ये जो ऊपर वाले क्वेश्चन भी ऐड करके। उसके बाद अगर हम नीचे बात करें, देखो ये फिर राम भक्ति शाखा, तो ये राम भक्ति शाखा आ गया, कबीर की रचनाएं आ गया, सूफी मत की दार्शनिक पक्ष आ गया, बिहारी सत्संग के बारे में आपको लिखना है। तो बस इनके बारे में मेन मेन आइडिया जो होता है वो लेके जाना, हिंदी ही है, बस समझ के जाओ और अपना बना के लिख दो, वहाँ पे आपको मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि आप बुक टू बुक लिखोगे, जो किताब पे लिख रखा है पूरा रट्टा मार के जाओगे और उसको छाप के आओगे। फिर ये आ जाएगा दिसंबर 2022 वाला, और ये अगेन आपको देखो पद्यांश आपको आएगा ही आएगा, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे, और आपको ये पता कर लेना है कि कौन सी रचना से आया हुआ है या किसकी रचना है ये। उसके बाद फिर से आपको आया होगा, देखो कितना लंबा दे रखा है, तो आप इसको आसानी से बीस अंक का बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद फिर से यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है, और ये देख सकते हो आप, ठीक है, वीडियो पास करके। फिर ये देखो ये भी कितना लंबा पूछा हुआ है, तो इसको बनाना बीस अंक का छोटा काम नहीं है, बल्कि एक आसान काम है, ठीक है। आप इसको मज़े से बना सकते हो, बस आपको पता होना चाहिए कि किसी की रचना है, ये किसने लिखा हुआ है, ये किसने बोला हुआ है। उसके बाद आपके प्रश्न आ जाएंगे, जैसे देखो भक्ति काव्य हमारा फिर से रिपीट हो गया, और रीति काव्य भी फिर से रिपीट हो रहा है कि अर्थ स्पष्ट करते हुए उसके प्रमुख भेदों पर परिचय दीजिए। देन आ जाएगा संत कवि रविदास, ये देखो रिपीट हुआ, ये जीवन तथा रचनाओं का परिचय देना है आपको। मीराबाई का फिर से हो गया ये, अभिवाज्य अभि व्यंजना शिल्प का विवेचन कीजिए, रिपीट हुआ है। तुलसीदास का जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाओं का प्रकाश डालिए, रिपीट हुआ है। तो इसी प्रकार से क्वेश्चन प्रश्न जो है वो रिपीट होते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको नए प्रश्न देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ जो हमारा पद्यांश होंगे वो आपको रिपीट आ सकते हैं, क्योंकि पद्यांश बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है, आपको पता होगा जो एक एक कवि हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा दिए हुए हैं। फिर ये जायसी, ये फिर से रिपीट हो गया। रीतिकालीन कवि भूषण की जो काव्य भाषा और शिल्प पर विचार करना है, तो ये हमारा थोड़ा ये कवि अलग से आ गया। बाकी बहुत सारे प्रश्न जो है वो रिपीट आपको देखने को मिलेंगे। फिर से आपको यहाँ पे कहीं दो पर टिप्पणी करनी है, जैसे ये कृष्ण भक्ति शाखा फिर से रिपीट हो गया, सूरदास की रचनाएं फिर से रिपीट हो गया, मीरा और अंडाल, ठीक है, अंडाल की भक्ति की तुलना करनी है आपको, और रीतिकालीन श्रृंगार काव्य ये फिर से रिपीट हो गया। तो इसमें आपको आगे देखने को मिलेंगे कि बहुत सारे प्रश्न जो है वो रिपीट हुए हैं। ये जून 2023 वाला आ गया, ठीक है, और प्रथम प्रश्न अनिवार्य है, आपको कहीं चार शेष करने हैं। तो इसमें भी देखो फिर से पद्यांशों के में से किसी एक की सप्रसंग व्याख्या करनी है, ठीक है। जैसे कबीर कूता राम का, मोतिया मेरा नाऊं, गले राम की जेवड़ी, जित खेचे तित जाऊं, ठीक है। तो इसको आपको देखना है कि किसने, देखो यहाँ पे सामने कबीर दिख रहा है तो इसका मतलब है कबीर के द्वारा लिखा गया होगा। तो ऐसे भी आपको चीज़ों को एनालाइज करना आना चाहिए, ठीक है, कि जब सप्रसंग लिखोगे तो आप लिखोगे कि ये कबीरदास की रचना है और ये कबीरदास जी ने लिखा हुआ है, कबीरदास जी के बारे में थोड़ा सा लिख लो और सप्रसंग आपका काफ़ी अच्छा हो जाएगा, एक पेज का हो जाएगा। फिर आप इसके बारे में जो व्याख्या करके लिख दो और इसको जितना लंबा खींच सकते हो खींच लो, क्योंकि बीस अंक का है हमारा।
और इसी प्रकार से ये नीचे वाला आ जाएगा, ठीक है। एंड uh, उसके बाद एक ये तो ये तो काफ़ी लंबा दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। और ये भी देखो, तुलसी मन मंदिर में बिहार है, तो ऐसे करके चीज़ें आपको दे रखी होंगी, आपको बस इनके बारे में सप्रसंग व्याख्या लिखनी है। और ये देखो, रहीमन पानी रखिए बिन पानी साबुन सुन पानी गए ना उभरे मोती मानस चुन, तो ये भी आपको इसके बारे में जो है वो सप्रसंग व्याख्या लिखनी, कोई ये करना है आपको यहाँ से। फिर ये भक्ति काव्य फिर से आ गया, रिपीट हो गया। रीतिकाल की प्रमुख कवियों के परिचय देते हुए ये फिर से रिपीट हुआ हमारा प्रश्न, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कबीर की भाषा और काव्य सौंदर्य का उदाहरण सहित, तो ये भी फिर से अगेन रिपीट हो रहा है प्रश्न। तो जो जो रिपीट हो रहे हैं अच्छे से कर लो, और जो मैक्सिमम यहाँ पे प्रश्न दे रखे हैं आपको सभी के सभी करने हैं। तो ये कम से कम आपके कितने प्रश्न बन रहे होंगे, तीस चालीस प्रश्न बन रहे हैं, तीस चालीस करके जाओ। और मैक्सिमम जो आपके शॉर्ट आएंगे ना, जैसे वो शॉर्ट टिप्पणी करने को आएगा यहाँ, तो उसमें आपको वहीं से निकाल के लिख लेना है, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं करना है, यहीं से निकल जाएगा। अगर आपने ये प्रश्न किए होंगे तो शॉर्ट के अंदर भी आपको जो शॉर्ट टिप्पणी आती हैं, ठीक है, उसके भी आप यहीं से उत्तर निकाल सकते हो। तो उसके बाद ये मीराबाई देखो फिर से रिपीट हो गया हमारा प्रश्न, ठीक है। और इसमें भी कुछ हमारा सूरदास फिर से हो गया, और रहीम की कविता की जो भाव पक्ष की विवेचना, ये फिर से हमारा प्रश्न जो है वो आपको रिपीट हो गया। उसके बाद हमारा ये क्या आ गया, निम्नलिखित में से कोई दो पर टिप्पणियाँ लिखनी है। यही बोल रहा था मैं कि अगर आपने बड़े प्रश्न यानी जो लघु उत्तर प्रश्न होते हैं, ठीक है, वो आप आसानी से कर सकते हो अगर आपने ये सारे प्रश्न पढ़े होंगे तो, ठीक है। जैसे बिहारी सतसाई के बारे में लिखना है तो इसमें आप कुछ दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने अच्छे से पढ़ा होगा लॉन्ग में तो आप इसके बारे में जितना मर्जी लिख सकते हो, ठीक है। तुलसीदास की देखो, ये फिर से ऊपर से आ गया ना हमारा, ये लॉन्ग में भी आया था, ये हमें शॉर्ट में भी आ गया, ठीक है। पद्मावत, ठीक है, इसके बारे में, और भूषण की रचनाएं, तो ये आप देख सकते हो कि बहुत सारे प्रश्न जो अगर ऊपर आए होते हैं लॉन्ग में, वो यहीं पूछे जाते हैं, उनके ऊपर टिप्पणियाँ यानी शॉर्ट के अंदर लिखने को पूछा जाता है। तो इसमें इतना कुछ करने वाली बात नहीं है। और जो भी मैंने यहाँ पे प्रश्न पेपर के अंदर आपको यानी प्रश्न पत्र के ऊपर आपको प्रश्न बताए हैं, ये आपको अच्छे से कर लेने हैं, इनमें से आपको एक भी लीव नहीं करना है, ठीक है। और फिर आप जब पेपर दे के आओगे तो मुझे बताना, ठीक है। बाकी इसमें कुछ नहीं था। तो ये रहा आज का हमारा वीडियो, एंड uh, आशा करता हूँ, लेकिन अगर फिर भी आपको कहीं स्टडी मटेरियल नहीं मिल रहा है, जहाँ आपके पास कोई बुक नहीं है, तो आप ना टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको ignou वाला जो ग्रुप है उसको ज्वाइन करो, और वहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी, ठीक है। सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी हिंदी में, हिंदी में हिंदी है तो हिंदी में ही मिलेगी, वो मिल जाएगी आपको। बस आपको क्या करना है, ignou वाला जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लो, बाकी आपको कुछ नहीं करना है। सो आज के लिए इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है आप लोगों ने, और वीडियो को लाइक करना। So bye bye, have a good day.